नमस्कार, मैं हूं अनुपम अनूप, आप देख रहे हैं THE KHABARDAR NEWS। आज हमारे साथ बिंद के गाँव की माटी और गाँव की संस्कृति नाम के दो यूट्यूब चैनल चलाने वाले एक बेहतर कलाकार और यूट्यूब के माध्यम से कलाकारों के जीवन को प्रदर्शित करने वाले सतेन्द्र सिंह खड्डी जी हैं। खड्डी दरअसल इनका गांव है जिसे इनके नाम के साथ जोड़ा जाता है। तो आइए स्वागत करते हैं।
धन्यवाद अनूप भाई।
हम जानना चाहते हैं कि यूट्यूब में आपका सफ़र काफ़ी लंबा रहा है, आपने अविनाश भाई के साथ भी काफ़ी लंबे समय तक काम किया और वर्तमान में कर भी रहे हैं, और इसके साथ बघेलखंड से जुड़े हुए लगभग जितने भी यूट्यूबर्स हैं, जितने भी कलाकार हैं, सबको निखारने में, सबको प्रचारित करने में आप एक प्रचारक की भूमिका में भी रहे हैं। तो इस यात्रा के बारे में थोड़ा सा हम आपसे जानना चाहते हैं।
देखिए, मेरी यूट्यूब की जो जर्नी रही है शुरुआत से, तो मैं सन 2017 से शुरुआत किया था और उस टाइम मैंने पर्यटन और संस्कृति को लेकर के अपना वीडियो से शुरुआत किया था, जो गांव की संस्कृति पहला चैनल था।
जी। जी। जी।
तो वहाँ मैंने दिखाने की कोशिश की कि अपने क्षेत्र की संस्कृति कैसी है और अपने क्षेत्र के कैसे पर्यटन स्थल हैं जहाँ पर लोग घूमना चाहें तो घूम सकते हैं।
जी।
ये ऐसी ऐसी पुरानी संस्कृति हैं जो विलुप्त होती हुई नज़र आ रही हैं। तो वह यहाँ से शुरुआत हमने की है। तो इसके बाद हमने लगातार काम करते रहे हैं और यही काम कर रही थी इंद्रवती नाट्य समिति जो एनजीओ है, वहाँ से हमको जुड़ने का अवसर मिला, क्योंकि हम दोनों ही का एक मोटिव था, एक ही उद्देश्य था।
जी। जी।
तो हम लोगों ने जुड़ करके साथ में मतलब इंद्रवती नाट्य समिति से हमने जुड़ करके उस काम को और भी मतलब बेहतर तरीके से करना शुरू कर दिया। और अपने क्षेत्र के बहुत सारे कलाकार थे जो जैसे शैला वगैरह हो गए और भगत वगैरह हो गए, मतलब इस तरीके से कला धीरे धीरे विलुप्त होती रही थी। शैला आपसे बता दूं कि तेरह साल बहुत सारे गांव, एक गांव में था कि तेरह साल से वहाँ शैला ही नहीं हुआ था। फिर उसको हमने पूर्ण प्रेरित करके हमारे जो इंद्रवती नाट्य समिति है उन्हें प्रेरित करके वो उस, उस गांव में दोबारा से शैला का आयोजन करवाया। अब धीरे धीरे शैला दोबारा होने लगा है। तो इस तरीके से संस्कृति का काम हमने शुरुआत किया और यूट्यूब में भी वही एक माध्यम था शुरुआत करने का।
जी। तो आपने अभी सैला की बात की और भगत की बात की, तो भगत से तो काफ़ी लोग परिचित हैं, लेकिन सैला जैसे आपने कहा कि एक विलुप्त होती संस्कृत का नज़ारा यहाँ पे देखने को मिलता है, तो हम आपके माध्यम से थोड़ा सा अपने दर्शकों को सैला के बारे में ज़्यादा बताएं आप।
शैला देखिए कई उसमें विधा होती हैं और शैला अमूमन पहले के समय में आदिवासियों का एक उत्साह उत्सव मनाने का तरीका होता था, लोक नृत्य हुआ करता था और उसमें आठ सोलह कुछ ऐसे जोड़ियाँ मिला करके एक यूँ कह लीजिए कि एक गरबा सामान्यतः सब जानते हैं, तो गरबा के इस तरीके से उसको अलग ढंग से नाच करते थे।
लोक नृत्य कहा जा सकता
और ये शाम के वक्त हुआ करता था। पहले मैंने बचपन से बचपन में बहुत देखा करते थे, लेकिन धीरे धीरे वो हमेशा के लिए बंद होता हुआ अब लगभग लगभग गाँव में, ज़्यादातर गाँव में कम ही देखने को मिलता है। जिन गाँवों में ये संरक्षण किया गया है, वहाँ पर प्रेरित किया गया जाता है, वही गाँव केवल बचे हुए हैं। बाकी इस तरीके संस्कृति जो है तो बहुत कम हो गई है।
और आपने लगभग किन किन चीज़ों को लेकर के, जैसे समूह नृत्य हैं या किन किन कलाकारों की कला को निखारने के लिए काम किया है, उनका कुछ बेहतर अनुभव।
देखिए, क्या होता है कि जब एक चा आज क्या है कि भाग दौड़ ज़िंदगी में किसी के पास समय नहीं मिल पाता, तो ये सब कलाओं को प्रदर्शित करने में, कला को एक साथ एकत्रित करने में, तो इस तरीके से अगर कोई संस्था एनजीओ अगर काम कराती है तो वो जो कलाकार होते हैं उनका भी मन लगता है कि नहीं, इसमें भी कुछ किया जा सकता है। तो उन कलाकारों को हमने कई रामपुर में ब्लॉक स्तर और जिला स्तर का भी प्रतियोगिता की, मतलब यहाँ पर ला ला करके उनका कार्यक्रम करवाए, तो उनसे ये प्रेरणा मिली कि इसको जीवित रखना ज़रूरी है। उनको ये प्रेरणा मिली और वो हमेशा फेस्टिवलों में होता है, जैसे महाउर महोत्सव होता है और और बहुत सारे कार्यक्रम होते रहते हैं, और त्योहारों में ये सैला वगैरह और कर्मा वगैरह इस तरीके से कार्यक्रम करते रहते हैं आदिवासी लोग। तो पहले से जो उसके प्रति नकारात्मकता लोगों के प्रति थी कि ये फिजूल के लोगों का का, काम है, अब उसको जो एनजीओ के माध्यम से एक नए दृष्टिकोण से देखने को देखने लग गए हैं कलाकार लोग कि ये एक बेहतरीन हमारा धरोहर है, हमारे धरोहर, इसको हमको आगे ले जाना चाहिए, इसको हम आ, सरकार भी सपोर्ट कर रही, इसको उनको समझाए और वो इस इस तरीके से उनकी मान्यता, उसके नज़रिया बदल चुकी है थोड़ी सी।
और आपके इस काम को लेकर के शासन प्रशासन के द्वारा, विभिन्न नाट्य अकादमियों के द्वारा, कलाकारों के द्वारा कैसा रिस्पॉन्स मिलता है, कौन सी समस्याएं आती हैं और अब कितनी सरलता होने लगी है पहले की तुलना में?
पहले तो शुरुआती टाइम में यकीन मानिए कि ऐसा लगता था कि कलाकार पूरी तरह से अपने आप को कला कलाकार भूल चुके थे कि हम कलाकार भी हैं, हमसे कुछ आता भी था है। लेकिन धीरे धीरे जब से इस तरीके से हमने उनको प्रेरित किया कि आप बहुत अच्छे कलाकार हैं, आपको देखने के लिए बड़े लोग आ रहे हैं, तो जब वो वो एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं और वो अपने कला को प्रदर्शित करते हैं तो उनके चेहरे की खुशी देखने को मिल जाती है कि समझ में आ जाता है कि इनकी चेहरे की खुशी से ही कि ये अपनी कला को लेकर अभी भी कितने संवेदनशील हैं, अभी भी ये अपने कला के प्रति कितना कर रहे हैं। अगर सरकार सरकार भी थोड़ा बहुत सपोर्ट की है, पिछली सरकार SHIRAJ SINGH CHOUHAN जो कि रथ यात्रा में अपने हर जगह जहाँ जगह जगह पर आए थे, वहाँ पर रथ यात्रा में कार्यक्रम करवाए थे यही संस्कृति वाला, तो वहाँ पर कलाकारों को सम्मिलित किया गया था। तो ये अच्छा माध्यम होता होता रहा है। तो ये अगर इस तरीके से लगातार जारी रहेगा तो वो जो विलुप्त हो रही संस्कृति और कला को दोबारा पुनर्जीवित होने में फिर से मौका मिलेगा और ये लगभग जीवित होती रहेगी। और सरकार को एक थोड़ा सा कुछ न कुछ कदम उठाना चाहिए। स्कूलों में बहुत सारे स्कूल होते हैं तो उसमें स्कूलों के माध्यम से और गाँव के पंचायतों के माध्यम से जिन कलाकारों को अलग से प्रोत्साहन करने के लिए, अलग से प्रोत्साहित करने के लिए जो युवा कलाकार अगर नहीं निकलेंगे तो पुरानी कला जो हैं वो धीरे धीरे जो ख़त्म होती नज़र आ रही हैं वो पुनर्जीवित होने में सक्षम हो पाएँगी।
और ये कोई बिंध की इकलौती बात नहीं, लगभग प्रदेश और देश भर में जो पुरानी संस्कृतियां हैं, एक लोक संस्कृति है, लोक गीतों की बात हो, लोक साहित्य की बात हो या लोक कला की बात हो, हर जगह की समस्या है कि वो विलुप्त होती जा रही हैं। तो आपके नज़रिए से सरकार और स्थानीय लोग को इस बारे में क्या प्रयास करने चाहिए?
स्थानीय लोगों को सबसे पहले ये देखना चाहिए कि ये कला जो है तो कला संस्कृति हमारे देश की पहचान है, हमारे देश का जुड़ा हुआ नींव है, अगर कहें तो गलत नहीं होगा। एक आज अपने रोटी कपड़ा मकान से परे ये आपको लेके जाता है, आपको खुशी आनंद का एक उत्सव तैयार करता है कला संस्कृति। तो कला संस्कृति को छोड़ दिए तो फिर अपने देश की जो मूल पहचान है वो ख़त्म हो जाएगी। और उस मूल पहचान को बनाए रखने के लिए सरकार को, जैसे हमने कहा कि सरकार को एक अलग ही नियम कानून बनाना चाहिए कि पुरानी संस्कृति को किस तरीके से संजोया जाए। उसे आधुनिक युग में अब बहुत स्पीड दुनिया भाग रही है, तो इस भागती हुई दुनिया को को कहीं ना कहीं संस्कृति और कला हमारे पीछा पीछे छूटती जा रही है। तो उस पीछे छूटती हुई कला संस्कृति को बनाए और बचाए रखने के लिए एक प्रयास करना चाहिए। और उस प्रयास में जो युवा हैं, जो पुराने कलाकार को उनके बच्चे हैं, उन, उन्होंने देखे हुए हैं कि ऐसे सैला होता है, ऐसे कर्मा होता है, तो उन ऐसे कार्यक्रम उनके साथ कराया जाए और उन छोटे छोटे जो युवा हैं उनको भी वह बताया जाए कि इस तरीके से उनको भी प्रोत्साहित किया जाए कि कार्यक्रम करने से आपका कुछ आर्थिक स्थिति और कुछ सम्मान भी मिलता है, तो वो भी इसमें हिस्सा लेने के लिए आगे आएंगे।
अच्छा, और आप जैसे एक यूट्यूबर भी हैं, काफ़ी लोग आपको पसंद करते हैं, काफ़ी लोगों ने आपको यूट्यूब पे देखा भी है। आपका एक वीडियो आया था, लड़की गई लड़का देखने, वो लगभग छब्बीस हज़ार से छब्बीस मिलियन से ज़्यादा व्यूज उसके हुए हैं। उस वीडियो के बारे में और हम आपसे बघेली का कोई आपका फेवरेट डायलॉग सुनना चाहें।
जी, ये 26 मिलियन जो था वो मैंने वीडियो बनाया था, वो एक दहेज प्रथा के प्रति व्यंग्यात्मक वीडियो था, जो लड़की गई लड़का देखने। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ऐसा ऐसी नौबत आने वाली है जिस तरीके से लोगों की चाह होती है कि लड़का ही पैदा हो और लड़का ही मतलब महत्वपूर्ण माना जाता है हमारे समाज में। तो यही अगर गति बनी रही तो निश्चित ही ये नौबत आने वाली है कि अभी तक लड़का जाता था लड़की देखने, वो टाइम आने वाला है कि जब लड़की जाएगी लड़का को देखने। तो इसी पर व्यंग्य हमने बनाया था और इसको दहेज के प्र, दहेज की प्रथा के प्रति था ये, और इसको लोगों ने खूब पसंद किया। और ये मध्य प्रदेश में उस टाइम पर, अभी वर्तमान टाइम में हमें नहीं मालूम, उस टाइम पर सबसे ज़्यादा देखने वाला देखे जाने वाला वीडियो था, जो एक सप्ताह में 10 मिलियन पार हुआ था। तो एक हमारे मध्य प्रदेश के यूट्यूब यूट्यूबर हैं जो इंदौर से हैं, उन्हीं ने ये बात हमने बता, हमें बताई थी। तो ये अच्छा खासा वीडियो चला और इसमें अच्छा लोगों का प्यार मिला था। जी हाँ।
और हम आपसे कोई बघेली का आपका फेवरेट डायलॉग सुनना चाहेंगे।
बघेली में वह डायलॉग, वैसे तो मैं, मैं डायरेक्शन पे ज़्यादा रहता हूँ, लेकिन एक्टिंग में भी बहुत बहुत सारी वीडियो में मैं एक्टिंग भी किया हूँ। तो अम्मा मियाँ, मैं जो कहता हूँ वो करता हूँ और जो नहीं करता वो नहीं करता।
और इसके साथ आपकी जितने भी वीडियोज हैं सब संस्कृत को बचाने और कहीं ना कहीं कुरीतियों के विरोध में भी रहते हैं और गांव से जुड़े हुए ही वीडियो रहते हैं, तो ये प्रेरणा कहाँ से आई और कैसे?
देखिए, आज वर्तमान टाइम में मैं समझता हूँ संस्कृति को बचाना है ही, और उसके अलावा एक और समस्या है कि गांव को भी बचाना ज़रूरी है। शहरीकरण जिस गति से बढ़ता जा रहा है तो उस उसमें मैं समझता हूँ कि अगर गांव नहीं रहेगा तो संस्कृति नहीं रहेगी, और संस्कृति ही नहीं, ना तो भोजन रहेगा ना तो जीवन रहेगा। गांव है तो भोजन है और जीवन है। अगर गांव से ही भोजन निकल के आता है और गांव से ही भोजन है तो जीवन है। तो गांव जिस तरीके से गांव के लोग महत्वपूर्ण मानते हैं शहर को कि शहर बहुत हर चीज़ व्यवस्था देता है, शहर में हर चीज़ हर व्यवस्थी व्यवस्था होती हैं। तो शहरीकरण ज़्यादा लोगों का रुझान होता है कि शहर की तरफ भागते हैं। उसको को उसको हमने इसी कारण से मैंने आपको बताऊँ कि गाँव की माटी जो है, इसी कारण से मैंने नाम दिया कि गाँव को हम वास्तविक गाँव को दिखाऊँ कि गाँव के कितनी अच्छे अच्छे अभी भी जीवंत जीवन है वहाँ पर। तो गाँव के जीवन को दिखाने के लिए गाँव की माटी को चैनल बनाया था और गाँव के ये जो लगातार शहरीकरण बढ़ते जा रहे हैं, उसको किस तरीके से आप गाँव को एक अच्छा जब मान्यता जो हो गई है कि शहर में एक हर व्यवस्था हर सुविधा है और गाँव में हर चीज़ असुविधा है। बिल्कुल ऐसा नहीं है। गाँव में आप एक अच्छी बेहतरीन बिल्कुल बेहतर तरीके से जीवन यापन कर सकते हैं।
एक बेहतर तरीके से जीवन यापन किया जा सकता है।
उसके अलावा एक अच्छा ऑक्सीजन आप पा सकते हैं, बेहतरीन पानी पा सकते हैं और स्वच्छ पानी, स्वच्छ हवा, स्वच्छ आपको भोजन मिल सकता है। इन सारी चीज़ों के अलावा भी आप प्रकृति के बीच में रह रह पाएंगे, तो ये महत्वपूर्ण है। और शहर में आप निश्चित ही हम मानते हैं कि शहर में हर सुविधा है, ले, लेकिन उसके अलावा यहाँ पर उतनी ही टेंशन, उतनी ही समस्या, उतनी ही परेशानी भी है।
जी।
तो गांव का एक आदमी जितना निश्चिंत, जितना उम्दा जीवन जीता है, उतना उम्दा जीवन शहर में कितना भी पैसा कमाने वाला हो, मैंने अपने दृष्टिकोण से बताता हूँ कि मुझे नहीं लगता उतनी अच्छे से जीवन जी सकता है।
जी।
तो इसलिए मैंने गांव को ज़्यादा बढ़ावा देने के लिए, और गांव में जो सुविधा नहीं है, जिन सुविधाओं का अभाव है, उन सुविधाओं को पूर्ति करने के लिए अगर गांव के लड़के ही शहर चले जाएंगे तो उस गांव को अभाव को दूर करने के लिए कौन बेड़ा उठाएगा।
जी।
तो ये गांव के लड़के जो शहर से पढ़ कर के अगर गांव आ जाएं तो गांव में ही जैसे हम मूलभूत चीज़ों की बात करें कि हॉस्पिटल की कमी, स्कूली शिक्षा की कमी, तो ये चीज़ें जो शहर में पढ़े हुए लोग हैं वो भी आकर के गांव में इन चीज़ों को बढ़ावा दे सकते हैं।
जी।
और व्यवसाय की कमी, तो व्यवसाय एक बहुत बड़ा माध्यम है कृषि गांव में।
जी।
तो गांव में हमारे यहाँ पर अब बढ़ौरा के एक लालजी मिश्रा जी हैं। लालजी मिश्रा जी, उन्होंने पूरे अपने सीधी जिला में एक बड़ी प्रेरणा स्रोत हैं कि जिस तरीके से उन्होंने अभी खेती कर रहे हैं, तो गांव को उनसे प्रेरणा लेनी चाहिए कि आज आधुनिक ज़माने में हमें किस तरीके से खेती करके अपना व्यवसाय बनाना चाहिए खेती के माध्यम से। और खेती एक ऐसा माध्यम है, मैं समझता हूँ कि आपको फ्रीडम मिल जाता है, आप जब चाहो तब करो। अब नौकरी एक माध्यम है कि आपको दस से चार आपको नौकरी करनी ही करनी पड़ेगी, तो आप ऑफिस नहीं जाना है, आपको सिर्फ अपने मन मुताबिक आप कुछ भी बो सकते हो और जब चाहो तब काम कर सकते हो, जितना चाहो उतना उगा सकते हो, तो ये होता है।
एक कलाकार के तौर पर, एक यूट्यूबर के तौर पर और बघेली प्रमोटर के तौर पर काफ़ी दिनों से बात चल रही है बघेली फिल्म इंडस्ट्री की, और हमने देखा भी है कि कई स्थानीय भाषाएं हैं जैसे भोजपुरी हैं, और अगर साउथ इंडिया की भाषाओं की बात करें तो हाँ स्थानीय स्तर पर फिल्में बनती हैं। तो इस बारे में बघेली फिल्म इंडस्ट्री के बारे में आपका क्या विचार है?
बहुत अच्छी बात है। बघेली फिल्म इंडस्ट्री जिस तरीके से पूरे दे, देश में हर भाषा में फिल्में बन रही थी और बघेली फिल्म इंडस्ट्री के विषय में कुछ सालों तक कोई विचार भी नहीं करता था। आज यूट्यूब एक ऐसा माध्यम बन चुका है जिस माध्यम से लोग नए नए युवा जो तैयार हो रहे हैं यूट्यूब और कला के माध्यम से। तो अब एक नया जो विचार आ रहा है कि मूवी बनने की, बड़ी फिल्म बनने की, तो निश्चित रूप से ये बहुत बड़ी बात है और इसका कार्य बहुत जल्द स्टा शुरू होगा। और मूवी बनेगी तो यहाँ के क्षेत्र के लोगों को रोज़गार मिलेगा। और पहली बात, दूसरी बात कि ये मूवी बनने के बाद यहाँ के कल्चर और सभ्यता को, यहाँ की संस्कृति को एक प्लेटफॉर्म मिल जाएगा, बिल्कुल।
एक नया आयाम मिल पाएगा।
तो वो चीज़ें हो जाएंगी। फिल्में अगर जिस क्षेत्र की, जिस अभी हमारे हिसाब से बॉलीवुड में जितनी भी फिल्में बनी हैं, मुझे नहीं लगता कि बघेली स्तर की बघेली संस्कृति पे अभी नहीं बनाई गई हैं। तो बघेली संस्कृति एक तरीके के अपने देश में अछूती रही है, तो उस संस्कृति को दिखाने के लिए पूरे देश ही नहीं दुनिया में दिखाने के लिए मूवी बनना बहुत ज़रूरी है। और मूवी क्योंकि बड़े स्तर की होती हैं तो काफ़ी बारीकियों को पकड़ करके वो बड़ा अच्छा प्रस्तुति करती हैं। तो यहाँ पर संस्कृति और यहाँ के लोगों के लिए बहुत बड़ा माध्यम हो जाएगा मूवी अगर बनेगी तो। और जो नए कलाकार हैं, युवा कलाकार, जिनकी दृष्टि, जिनकी निगाहें इस मूवी पर है, उनको भी साकार करने में का एक मौका मिलेगा और ये बहुत बढ़िया काम होगा। और उस दिन का हम इंतज़ार कर रहे हैं जब पहले फिल्म की शूटिंग शुरू होगी। तो बस यही है।
और नए कलाकारों के लेकर के आप क्या सोचते हैं, उन्हें क्या संदेश देना चाहते हैं?
नए कलाकार देखिए, आज वर्तमान टाइम में यूट्यूब में नए कलाकार अपना जौहर दिखाने के लिए बिल्कुल आ रहे हैं।
नए कलाकार कोशिश करें कि हमारे अंदर भीतर क्या ऐसी खूबियां हैं जिसको हम दिखा करके लोगों को अट्रैक्ट कर सकते हैं, लोगों को प्रभावित कर सकते हैं। इस पर ध्यान दे करके काम करें, ना कि आप हिट होने के लिए, वीडियो हिट करने के लिए काम ना करें। वीडियो हिट करने के चक्कर में आप कोई भी काम, हर आदमी अगर ये कॉमेडी पे क्षेत्र पे चला जाएगा तो, या फिर कोई भी, हम मैं समझता हूँ एक एक्टिंग के क्षेत्र केवल कॉमेडी के माध्यम नहीं होता, आपका संदेश स्तर का वीडियो बना सकते हैं हैं आप, बहुत सारे स्तर के वीडियो बना सकते हैं, मतलब आप एक्टिंग दिखा सकते हैं। तो ये कॉमेडी केवल माध्यम नहीं है कि आप सिर्फ यूट्यूब में कॉमेडी ही आपकी चलेगी, बहुत सारे माध्यम हैं। इसके अलावा भी मैं समझता हूँ कि और भी वाइन्स हो गए, बहुत सारी अभी भी जगहें बघेली में खाली हुई हैं, जो माध्यम हैं जो नए नए जो अभी भी कोई कर नहीं रहा है।
कई सारे ऐसे माध्यम हैं जहाँ पे
तो आप फोकस करिए कि जहां आप खाली स्थान कौन सा ऐसा काम है जो अभी बघेली में नहीं हो रहा है, उसको करिए, शायद उसके माध्यम से आपको बेहतर और बेहतर रिजल्ट मिलेगा।
जी, मतलब एक परंपरागत मार्ग पर ना चल करके कुछ नया करने की भी ज़रूरत है।
बिल्कुल, कहने का मतलब भेड़ चाल चलेंगे तो शायद भीड़ में आप सफलता कम ही मिलेगी, क्योंकि भीड़ में सफलता का मार्जिन कम हो जाएगा, और जो अपना नया रास्ता होगा उसमें आप चलेंगे तो निश्चित रूप से उसमें आपको एक नए पहचान मिलेगी और सफलता भी आसानी से मिल सकेगी।
जी। चलिए, आपसे बात करके काफ़ी अच्छा लगा और आपने अपना अमूल्य समय दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप एक कलाकार के तौर पर, एक चैनल के संचालक के तौर पर दर्शकों को क्या संदेश देना चाहते हैं?
दर्शक, सभी दर्शक का जिस तरीके से अभी तक बघेली को प्रमोशन दे रहे हैं, पहले शुरुआत में लग रहा था कि जिस तरीके से बघेली कोई नहीं पसंद करेगा, और बघेली को अच्छा अगर कोई मतलब प्लेटफॉर्म बना रहा है तो ये दर्शक हैं जो उसको अच्छा प्यार दे रहे हैं बघेली को। और बघे आप सब दर्शकों को इसी तरीके से प्यार बघेली के प्रति बना रहे। बहुत से सारे दर्शक बहुत, अगर यहाँ कई बार मैंने हिंदी में मैं देखा हूँ कि हिंदी में वीडियो बनाया हूँ तो उसमें दर आया है कमेंट कि बघेली में वीडियो बनाओ, तो यहाँ पर दर्शक काफ़ी अच्छा बघेली के प्रति प्रमोट करते हैं और दर्शक काफ़ी बिल्कुल बड़ी मूवी बड़ी फिल्मों के लिए तैयार हैं, बैठे हैं कि फिल्में आएँ तो हमें थिएटर पे देखने का अवसर मिले। तो दर्शक काफ़ी अच्छा अपना काम कर रहे हैं, बस हमें काम करने की दे, देरी है, बस हमें काम करना शुरू कर दें तो अच्छा काम, अच्छा प्लेटफॉर्म तैयार होगा पूरे बघेली वुड के लिए। धन्यवाद the, THE KHABARDAR NEWS, आज आपने मेरा इंटरव्यू लिया और इसके अलावा आपका ये यूट्यूब चैनल है The Khabardar News. आप यूट्यूब पे The Khabardar News सर्च करके इनके चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर भी करें, लाइक करते रहें। अच्छी न्यूज़ के देखने के लिए, अपने बिंध की न्यूज़ देखने के लिए The Khabardar News से जुड़े रहिए और सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा लेंगे तो नई से नई न्यूज़ आपको हमेशा मिलती रहेगी। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका। देखते रहिए The Khabardar News. नमस्कार, धन्यवाद।
खबरदार हिंदी न्यूज़ चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए The Khabardar हिंदी न्यूज़ चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक करें। धन्यवाद।